क्या आप भी परेशान हैं अपने ग्रे हेयर से? क्या आप भी परेशान हैं अपने डेंड्रफ से? क्या आप भी परेशान हैं अपने झड़ते बालों से? और अगर हाँ तो ये वीडियो आपके लिए है। हाँ जी, आपने बिल्कुल सही सुना, तो ये वीडियो आपके लिए है। हाय गाइस, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। और मैं सभी का welcome करती हूँ अपने चैनल में जिसका नाम है Rajni life vlogs और मैं हूँ Rajni. आज मैं एक ऐसी रेमेडी लेके आई हूँ, ऐसा नुस्खा लेके आई हूँ जो आपके बालों की सारी समस्याएं, जितनी भी समस्याएं हैं आपके बालों की, आपकी बालों की सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। अगर आपके बालों में डेंड्रफ है तो वो भी ख़त्म हो जाएगा। अगर आपके बालों की ग्रोथ नहीं होती है तो ग्रोथ भी होने लगेगी। अगर आपके बाल सफ़ेद हो गए हैं और आपको डाई सूट नहीं करती, आपको कलर सूट नहीं करता है मार्केट वाला, तो वो भी समस्या आपकी ख़त्म हो जाएगी। आपको नेचुरल तरीके से आपके ब्लैक हो जाएंगे बाल, नेचुरल तरीके से, नेचुरल चीज़ों से, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं। तो सभी तरह की समस्याएं, जो भी आपके बालों की समस्याएं हैं, सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। तो मैं बात करने वाली हूँ रीठा, आंवला और शिकाकाई की। आंवला की मैं क्या बताऊँ, मतलब आंवला में तो ऐसा कोई गुण है ही नहीं जो कि है नहीं। आंवला तो हमारी स्किन के लिए, हमारे बालों के लिए, हमारे डाइजेशन के लिए आंवला तो मतलब एक ऐसा ऐसा फल है, ऐसा फ्रूट है जो कि उसमें सभी गुण मौजूद हैं। हमारी पूरी बॉडी के लिए आंवला बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, तो उसके बारे में मैं आपको क्या बताऊं। और दूसरी चीज़ है शिकाकाई, जो कि हमारे बालों को शाइनी बनाएगी, हमारे बालों की जो ग्रोथ नहीं होती है वो ग्रोथ होने में मदद करती है। तीसरी चीज़ है रीठा, जो रीठा हमारे बालों को साफ़ करता है, रीठा झाग बनाता है। जब हम बालों को धोते हैं, जैसे शैम्पू से जब हम बालों को धोते हैं तो झाग बनता है, तो उसी तरीके से रीठा जब हम बालों को धोएंगे तो रीठा झाग बनाएगा, झाग बनाने का काम करेगा और हमारे बालों को साफ करने का काम करेगा। तो ये तीनों चीज़ें हम कैसे यूज़ करेंगे तो चलिए देख लेते हैं। और आपके बालों की जितनी भी समस्याएं हैं, सारी समस्याएं इन तीनों चीज़ों से आपकी ख़त्म हो जाएंगी। आपको ना डाई करने की ज़रूरत है, ना ही आपको कलर करने की ज़रूरत है ब्लैक करने के लिए भी, ना ही कोई और ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत है किसी भी समस्या के लिए। तो चलिए देख लेते हैं कैसे इसको यूज़ करना है, कैसे इसको बनाना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात कहना चाहूँगी कि आपने अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी फैमिली का हिस्सा बन जाइए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो हमें एक लोहे की कढ़ाई लेना है और ये कढ़ाई मेरी स्पेशल इन्हीं चीज़ों की है, हिना, रीठा, आंवला, यही काम मैं इसमें करती हूँ। तो आप भी एक लोहे की कढ़ाई ले लीजिए। अगर लोहे की कढ़ाई नहीं है तो ब्लैकनेस नहीं आती है। अगर आप किसी और बर्तन में ऐड करेंगे, भिगोएँगे तो ब्लैक नहीं होते हैं हेयर, क्योंकि आयरन आंवला जब दोनों चीज़ मिलती हैं तब हमारे बालों को ब्लैक करती हैं। तो मैंने यहाँ पे आंवला, शिकाकाई और रीठा तीनों चीज़ों को भिगो दिया है और इसको मैं रात भर के लिए ऐसे ही भीगने दूंगी। और नेक्स्ट डे मैं इसको, देखिए नेक्स्ट डे हो चुका है, देखिए कितना ब्लैक हो चुका है। मैं इसको निकालूंगी। वैसे तो मैंने जो रीठा थे उनकी गुठली वगैरह निकाल दी थी, देख ली थी, है तो नहीं, लेकिन शिकाकाई में होंगे बीज तो मैं उनको देख लूँगी कि कोई बीज तो नहीं है, क्योंकि हमें मिक्सी में पीसना है तो मिक्सी हमारी ख़राब हो जाएगी अगर बीज वगैरह चले जाएंगे तो। तो हमने देख लिया है कि बीज वगैरह तो नहीं है कुछ, तो वो सब निकालने के बाद हम इनको पीस लेंगे। और पीसने के बाद आप चाहें तो छान लें, क्योंकि बालों में थोड़ा भर जाता है। मैंने नहीं छाना है, मैं थोड़ा लेजी हूँ <laughs> तो मैंने छाना नहीं है। मैंने अच्छे से इसको बीज वगैरह निकाल के पीस लिया है। और ये देखिए ये पेस्ट बन चुका है और इसका पानी जो था वो भी रखा है, उसको हम धुलने में यूज़ करेंगे, बालों को फेंकेंगे नहीं। और इसको छानने के बाद क्या होता है कि बालों में से जल्दी निकल जाता है और ऐसे थोड़ा भर जाता है, तो ये जब बाल थोड़ा ड्राई हो जाते हैं तब झाड़ दो तो सारा निकल जाता है, ऐसी कोई वो नहीं है। उसके बाद ये जो पेस्ट है इसको हम अपने बालों में लगा लेंगे। अगर आपके बालों में कोई दूसरा लगाने वाला है तो पीछे हेयर करके ही लगवा लीजिए। अगर कोई नहीं लगाने वाला, आपको खुद लगाना है तो मैं जिस तरीके से लगा रही हूँ इस तरीके से लगाइए तो ज़्यादा अच्छे से लग जाता है पूरे बालों में। और जो नीचे गिर जाए वो आप एक टॉवल वगैरह कुछ भी पुराना कपड़ा जो हो बिछा लीजिए, तो उससे फिर उठा लीजिए, गिरेगा तो है ही भाई। और पूरे बालों में लगाने के बाद दो घंटे के लिए इसे लगा छोड़ दीजिए, जिससे आपका जो ब्लैक कलर है वो बहुत ही अच्छा आने लगेगा, एकदम से बाल ब्लैक हो जाएंगे। तो मैंने लगा लिया है और मैं दो घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दूंगी। ये देख लीजिए, दो घंटे बाद मैंने हेयर वॉश कर लिया है और आप देख सकते हैं मेरे बालों को कितना अच्छा कलर आया है। इससे बाल आपके कलर भी होते हैं, शाइनी भी होते हैं, ग्रोथ भी होती है।
तो आप मेरे बालों का कलर देख सकते हैं, नेचुरल ब्लैक कलर आता है। जो मार्केट की डाई होती हैं उनको लगा के तो ऐसा लगता है, दूर से पता लगता है कि हाँ डाई की हुई है, कलर किया हुआ है। इससे आपके बाल जो है नेचुरल तरीके से ब्लैक होते हैं, बिल्कुल भी कोई नुकसान भी नहीं होता है। और हमारे बाल भी जैसे ब्लैक हमारे
होते हैं ओरिजिनल वाले, यानी कि जो हमारे मतलब कुदरती ब्लैक होते हैं, वैसा ही कलर आता है। और धीरे धीरे हमारे बाल जो है एकदम से ब्लैक हो जाते हैं पूरे। बिल्कुल भी हमें कोई भी और चीज़ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है बालों को ब्लैक करने के लिए भी। आप देख सकते हैं मेरे हाथ भी काले हो गए हैं, नेल्स देखिए कितने गंदे लग रहे हैं, क्योंकि मैं वैसे ग्लव्स यूज़ करती हूँ, ग्लव्स पहनती हूँ जब इसको लगाती हूँ, लेकिन आज मैंने आपको दिखाने के लिए ग्लव्स नहीं पहने थे और मेरे हाथ आप देख सकते हैं कितने गंदे हो चुके हैं। अब ये दो तीन दिन में साफ़ होंगे। तो अगर आप इनको यूज़ करते हैं तो आपके बालों की सारी समस्याएँ ख़त्म हो जाएंगी, जो भी समस्या होगी सारी समस्याएं दूर दूर हो जाएंगी। इस रेमेडी के आगे इन तीनों जो ये फ्रूट हैं, सिकाकाई, आंवला और रीठा, इनके आगे कोई भी शैम्पू या कोई भी, मुझे नहीं लगता कि बालों के लिए इनसे बेटर कोई चीज़ है मार्केट में, मुझे नहीं लगता। और मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि आप इसको यूज़ करके देखिएगा, ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। आपके बाल, आप जब शुरुआत इसको करेंगे तो आप पहली बार में ही आप सोचें कि एकदम से मेरे बाल ब्लैक हो जाए, नहीं होंगे, लेकिन हाँ काफ़ी हद तक आपके बालों में कलर आ जाएगा। जैसे ही आप इसको दो चार बार यूज़ करेंगे आपके बाल ब्लैक हो जाएंगे, ब्लैक होना शुरू हो जाएंगे और आपके बाल धीरे धीरे बिल्कुल ब्लैक हो जाएंगे। लेकिन आपको कंटिन्यू यूज़ करना है। मार्केट की डाई भी आप लगाते हैं तो क्या एक बार लगाने के बाद फिर नहीं लगानी पड़ती है? वैसे ही इसको जब भी आप बाल धोएं इसी से धोएं, जब भी बाल धोएं इसी से धोएं। शैम्पू बिल्कुल बंद कर दीजिए और भी कुछ मतलब जो भी आप अगर यूज़ करते हो बंद कर दीजिए, इसी से धोएं। जब भी आपको शैम्पू करना है तो शैम्पू की जगह आप रीठा आंवला शिकाकाई का यूज़ करिए, आपके बालों की सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। तो ये थी आज की हमारी वीडियो, उम्मीद करती हूँ अच्छी लगी होगी। फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, जल्दी मिलते हैं। Thanks for watching. अपना अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.